नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में। मैं हूं आपके साथ Mohammad Uvesh. नैनीताल के एसएसपी पंकज भट्ट के निर्देशन में पुलिस ने जनपद में अवैध नशे के खिलाफ सघन अभियान चला रखा है, जिससे सभी थानाध्यक्षों को अपने अपने थाना क्षेत्रों में अभियान चलाकर अपराधों की रोकथाम के लिए कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने के लिए निर्देशित किया गया है। जिसके अनुपालन में बनभूलपुरा के थानाध्यक्ष नीरज भाकुनी के नेतृत्व में गठित टीम ने गश्त के दौरान एक अभियुक्त को 3.5 ग्राम स्मैक के साथ गिरफ्तार किया है। दरअसल बनभूलपुरा क्षेत्र में पुलिस ने गश्त और चेकिंग के दौरान एक 41 वर्षीय व्यक्ति, जिसका नाम सलीम जावेद है और जो इंदिरा नगर बड़ी रोड में दुर्गा मंदिर के पास रहने वाला है, जिसको पुलिस ने हनीफ होटल वाली गली में 3.5 ग्राम स्मैक के साथ गिरफ्तार किया है। जिसके बाद गिरफ्तार अभियुक्त के विरुद्ध थाना बनभूलपुरा में मुकदमा दर्ज किया गया। साथ ही पुलिस ने अभियुक्त का आपराधिक इतिहास भी तलाश करने में लगी है। अभियुक्त को पकड़ने वाली टीम में banbhulpura thana अध्यक्ष नीरज भाकुनी, उप निरीक्षक रंजीत राठौर, कांस्टेबल दिलशाद अहमद और मुन्ना सिंह शामिल थे। पुलिस के अनुसार हल्द्वानी के बनभूलपुरा क्षेत्र में नशे का कारोबार लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसको रोकने के लिए पुलिस हर संभव प्रयास कर रही है, जिसके चलते अब तक कई नशे के कारोबारी पुलिस की गिरफ्त में आ गए हैं। तो हल्द्वानी और उसके आसपास के क्षेत्र में पुलिस लगातार नशे के खिलाफ अभियान चला रही है और नशे के कारोबारियों और उसको लेने वाले सभी पर लगाम कसने की कोशिश कर रही है। तो इस न्यूज़ में अभी के लिए इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए JJN News के साथ, क्योंकि JJN News में खबरों का सिलसिला यूं ही जारी है। नमस्कार।